हेलो बच्चों, बच्चों अब करते हैं हम अपना क्वेश्चन नंबर सेकंड, एक्सरसाइज है 5.2। देखो क्वेश्चन क्या है कि where will the hands of clock stop if it, वो ये पूछते हैं कि ये घड़ी हमारे पास, उसमें ये बताना है कि ये घड़ी का जो सुई है ये कहाँ रुकेगी अगर वो स्टार्ट होती है 12 से and make one by two of revolution of clockwise. ठीक है, अब वो क्लॉकवाइज मूव कर रही है और 12 से स्टार्ट हो रही है एंड उसने वन बाई टू हमारा क्या है revolution अगर लिया है तो बताओ कहाँ रुकेगी। तो सबसे देखो इजी चीज़ क्या है इसके अंदर, सबसे बड़ी चीज़ क्या गिवन है कि वो स्टार्ट कहाँ से हो रही है, 12 से। ओके, और उसने वन बाई टू revolution क्या किया है, कंप्लीट किया है, तो बताना सुई कहाँ पे होगी। अब वन बाई टू revolution को देखो हम किस में कन्वर्ट करेंगे, डिग्री में। कैसे करेंगे, आ जाओ। One by two revolution complete किया, बट किसका कंप्लीट किया, डिग्री की, डिग्री का ना, पूरा डिग्री का। तो टोटल हमारे पास कितनी डिग्री होती है कंप्लीट, 360 डिग्री। तो हम क्या करेंगे, इसको डिग्री में कन्वर्ट कर रहे हैं, 2 से ये गया और ये आ जाएगा 180। अब 180 डिग्री हमारा क्या होता है, एक स्ट्रेट लाइन होती है। तो हम क्या करेंगे, एक स्ट्रेट लाइन बनाएंगे इस पर। ओके, तो हम क्या कहेंगे, ये 180 डिग्री कवर किया है। तो स्ट्रेट लाइन क्लॉकवाइज चलते हुए बनानी है, 1 2 3। देखो स्ट्रेट लाइन कैसे बनेगी, ऐसे बनेगी ना। तो इसने angle कौन सा बनाया है, यहाँ से मूव करते हुए बनाया है। कभी आप यूं मूव करते हुए मत बना देना, वो एंटी क्लॉकवाइज हो जाएगा, ये क्लॉकवाइज है। ओके, तो ये क्या हो जाएगा हमारा 180 डिग्री। ओके, तो ये हो गया इसका आंसर। अब की मतलब सुई कहाँ रुकेगी, 6 पे आके रुकेगी। Then देखो आगे है हमारे पास कि start at 2 and make one by two of revolution clockwise. अब वो 2 से स्टार्ट होती है। देखो ये है हमारे पास, ये सुई हमारी 2 से स्टार्ट हुई और उसने हाफ revolution लिया। हाफ revolution देखो हमने निकाला ही है, कितना होता है हमारे पास 180 डिग्री। तो 180 डिग्री यहाँ पे कैसे बनाओगे, स्ट्रेट लाइन बनानी पड़ेगी। तो इसकी स्ट्रेट लाइन कहाँ होगी, बिल्कुल इस तरफ होगी ना ऐसे। ओके, तो angle इसने कहाँ बनाया, 2 से चलते हुए क्लॉकवाइज you बनाया। ओके, यही होगा ना। तो इसे हम क्या कहेंगे, ये क्या बनाया इसने, 180 डिग्री। तो हमारी क्लॉक की, अ, सुई कहाँ पे जाएगी, 8 पे। ओके, तो ये क्या था, 180 डिग्री। इस तरीके से आपको निकालना सेम कैलकुलेशन करके। Then आप इसके नेक्स्ट के 2 पार्ट करते हैं। ठीक है, तो इतना कर लीजिए बच्चों। अब इसके आगे के पार्ट करते हैं हम। देखो सी पार्ट है कि start at 5 and makes one by four of revolution, यानी कि हमारे पास इस टाइम, अ, सुई कहाँ पे है, 5 पे है।
देखो 5 पे सुई है एंड उसने कितना revolution लिया है, वन बाय फोर। तो उसको क्या करेंगे, कैलकुलेट कर लेंगे, one by four multiply by three sixty degree, total में थ्री सिक्सटी डिग्री होता है इसलिए तो उसको सोल्व करोगे फोर इंटू वन एंड ये हमारे पास कितने पे जाएगा, 9 के टेबल में 36 आता है ना हमारे पास, तो यानी 90 डिग्री हो जाएगा। तो हमारे पास क्या हो जाएगा टोटल में 90 डिग्री। अब 90 डिग्री कैसे बनता है, जब वो टोटल में 3 स्टेप ले लेती है तो यहाँ से 1 2 3, ओके, तो ये क्या हो जाएगा 90 डिग्री। तो हमारी सुई कहाँ पे आ जाएगी, 8 पे आ जाएगी। ओके, अब आता है start at 5 and make three by four of revolution. तो कैसे करेंगे, 5 पे है इस टाइम, देखो सुई 5 पे है और उसने कितना revolution लिया, three by four, three by four multiply करेंगे थ्री सिक्सटी से, तो ये कितना आ जाएगा 1 पर एंड ये 90 डिग्री। ओके, 3 मल्टीप्लाई बाय 90 कितना होता है, 270 डिग्री। तो 270 डिग्री का मतलब क्या हो गया, 3 उसने 90 डिग्री मूव किए हैं, यानी कि 3 हमें क्या 9 स्टेप लेना पड़ेगा यहाँ से। ओके, तो न थ्री, थ्री, आ, 270 डिग्री कैसे बनाएंगे, देखो जब 360 में से मैं माइनस कर दूंगा 90 डिग्री तभी तो 270 डिग्री आता है। ओके, तो देखो कैसे बनाएंगे 270 डिग्री, 1 2 3, जब 9 पे आएगी तो 90 डिग्री, जब आगे और 3 जाएगी तो 1 2 3, ये कितना हो जाएगा इसका, ये हो जाएगा इसका 180 डिग्री। ओके जी, अब आगे देखो इसके बाद 12 पे जब आएगी तो क्या हो जाएगा ये हमारे पास, एक मिनट रुक जाइए, 1 2 1 2 3 यहाँ पे, देन 1 2 3 11 पे क्या हो जाएगा 180 डिग्री, देन 1 2 3 जब 2 पे आ जाएगी तो क्या हो जाएगा 270 डिग्री। देखो कैसे निकाला है, यहाँ से मूव कर रही है ऐसे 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 मूव कर रही है ना, तो 1 2 3 जब 3 स्टेप लेते तो क्या होता है वो 90 डिग्री बना लेती है। तो 5 से जब 8 पे आएगी तो 90 डिग्री हो गया। देन अब आगे मूव करना 3 स्टेप, 1 2 3, जब वो क्या होगी यहाँ से जब इतना मूव कर लेगी तो क्या हो जाएगी 180 डिग्री, और 180 डिग्री से आगे उसका और कितना जाना है हमारे पास 90 डिग्री और जाना है ना, तो 1 2 3 ये और 90, तो कहाँ पे आ गई 2 पे, तो टोटल में क्या बना देखो ये वाला 5 से चलिए और इधर आई है, ठीक है, तो ये वाला हमारे पास बना है। तो आनी सुई कहाँ पे पहुंची, 2 पे पहुंची, ठीक है। आपको ये याद रखना, बस हमें angle ये बताना, कभी ये मत बता देना गलती से, ठीक है ना। आप कहोगे पहुंची तो 2 पे ही है ना, बट revolution तो उसने क्या किया क्लॉकवाइज लिया ना, तो angle भी तो क्लॉकवाइज बनाएंगे। ओके, तो ये थे क्वेश्चन नंबर हमारे सेकंड के पार्ट हो गए। जल्दी करते हैं क्वेश्चन नंबर इसी एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर थर्ड। ओके, कोई भी डाउट हो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में डाल देना, पूरी हेल्प करूंगा। जो भी कोई क्वेश्चन हो किसी बुक का वो भी बता देना। एंड जल्दी मिलते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर तो करके जाओगे इस बार आप। Thank you.